कुए की जादूई साथ साड़ी राधेपूर नामक गाओं में महिमा अपनी मा सुनीता के साथ रहती थी दोनों मा बेटी बहुत ही गरीब थे वे दोनों अपना जीवन बहुत ही मुश्किल से बिता रहे थे एक दिन सुनीता अपनी बेटी महिमा की साधी राधेश नामके लड़के से तै कर देती है और वो साधी की तैयारियां करना शुरू कर देती है अरे अभी तक साधी की कोई भी तैयारियां नहीं हुई है अब हमें तैयारियां सुरू कर देनी चाहिए महिमा के लिए कुछ कप बाजार जाने का रास्ता जंगल से होकर गुजरता था जब सुनिता जंगल से होकर गुजर रही थी तभी उसे जंगल से एक आवाज सुनाई पड़ती है सुनिता उस आवाज को सुनकर आवाज की तरफ जाती है तभी वो देखती है कि एक पिंजरे में कुछ पंची क्याद ह हो गये हैं तभी सुनीता बोलती है अरे इन बेजुवान पंचियों को किसने क्यात कर रखा है लगता है कोई सिकारी अपना जाल बिछाया था और यह मासूम पंचियां पिंजरे में फस गई है मुझे इन लोगों को यहां से आजात कर देना चाहिए तभी पिंजरे में फसे ह मार कर खाना चाहता है अगर हम इस पिंजरे से जल्दी बाहर नहीं निकले तो वे सिकारी हमें बेज देगा यह मार कर खा जाएगा किर्प्या करके आप हमें बचा लीजिए पर मैं आप लोगों की मदद कैसे कर सकती हूं यह पिंजरा तो बहुत ही मजबूत है इस पिंजर लाने के अंदर इस पिंजरे की चाबी रखी है तुम्हें उस पिंजरे की चाबी लाने के लिए उस गुफा के अंदर जाना होगा और इस पिंजरे को खोल कर हमें आजात करवाना होगा यह सुनकर महिमा उस गुफा की तालास करने के लिए जंगल में इदर उदर घूमने लगती है जंगल से थोरी ही दूर आगे जाने पर उसे वो गुफा भी दिखाई देता है तभी गुफा देखकर सुनीता बोलती है अरे लगता है ये वही गुफा है जो हमें उन पंचियों ने बताया है मुझे इसके अंदर जाना चाहिए इतना के अगर सुनीता उस गुफा आने के लिए आगे बढ़ती है वैसे ही उसकी नजर बहुत ही कीमती खजानों के उपर जाती है वहाँ पर बहुत ही कीमती सोने चांदी और हीरे जेवरात रखे हुए थे परन्तु सुनीता लालच में ना आकर केबल वहां से चाबी उठा लेती है और वापस उसी पिंजरे के पास जाती है उसके बाद वो पिंजरा खोल देती है और फिर सभी पंची आजाद हो जाते हैं जैसे ही पिंजरे से पंची बाहर निकलते हैं वैसे ही वो अपना रूप बदल लेते हैं और वो साथ पढ़ियों के रूप में बदल जाती है तब ही सुनीता कहती है अरे आप स कि आप आप सब खुले छा convention में घूंप सकती हैं सुनीता तुमने हमारी चान बचाक्र बहुत ही नेक काम किया है तुम्होत ही इमांडार और नेक दिल की हो, तुमने हमारी जान बचाई है, इसलिए इसके बदले में हम तुम्हे कुछ देना चाते हैं, तुमने हम साथ परियों की जान बचाई है, इसलिए हम तुम्हें साथ जादूई साड़ी देते हैं, लेकिन तुम्हें इन साथ जादूई साड़ीों को लोगों की नजरों से बचा कर रखना होगा अगर किसी को इन साथ सार्यों के बारे में पता चल जाएगा तो इसका जादू खत्म हो जाएगा लेकिन परीजी मैं भला इन जादूई साथ सार्यों को कहां पर रखूंगी सुनीता तुम्हें इन साथ सार्यों को छुपा कर रखना ही होगा तुम्हारे घर के पीछे बहुत पुराना कुआ है तुम उसकुए में इन सातो जादुई सारियों को डाल देना और तुम्हें जब भी किसी चीज की जरुत होगी तो तुम उसकुए में आवाज देना ये सातो की सातो सारियां तुम्हारी मदद करेगी इसके बाद परियां सुनीता को साथ सारियां दे देती है सुनीता उन सारियों को लेकर अपने घर आ जाती है घर आने के बाद सुनीता ये सारी बाते अपनी बेटी महिमा को बताती है उसके बाद सुनीता उन साथों सारियों को परी के बताए हुए अनुसार गर के पीछे वाले कुए में डाल देती है और बोलती है अब इन साडियों को कोई खत्रा नहीं है अब किसी को कुछ भी पता नहीं चलेगा इस तरह से वे 7 साड़ियां कुए में सुरक्षित हो जाती है और वहें दूसरी तरप सुनीता अपनी बेटी महिमा की शादी की तैयारियां करने में वैस्ट हो जाती है लेकिन तभी एक दिन आंधेरी राट में बहुती तीज आंधी तूपान आता है जिसमें सुनीता की तूटी-पूटी मिट्टी का घर गिर जाता है और दोनों माबेटी बहुती उदास हो जाते हैं तभी सुनीता बोलती है अरे ये सब क्या हो गया अब तो मैं पूरी तरह से बरवाद हो गई अब मैं क्या करूंगी अब भला मैं अपनी बेटी की शादी कैसे करूंगी घर से बेघर हो जाने के बाद दोनों माबेटी को बहुती दुख होता है और दोनों मा बेटी फूट फूट कर बहुत ही रोती है तभी रोते रोते सुनीता परी की दी हुई जादू ही सारियों से मदद मांगने का सोचती है क्योंकि इस समय उसे मदद की बहुत ही आवसकता होती है तभी सुनीता उस कुएं के पास जाती है और उस कुईय में रखी हुई जादूरी सारियों से अपनी सारी परिशानी बताती है जिसके बाद सारियों में से आवाज आती है शुनिता हमारे होते हुए तुमें दुखी होने की जरुत नहीं है तुमें इस समय पैसों की आव सकता है ना? तुम चिन्ता मत करो, हम तुम्हें धेर सारे पैसे देते हैं, येलो पैसे सार्यों के इतना बोलते ही एक सारी कुए से उपर आकर धेर सारे पैसे प्रगट कर देती है और सुनीता इतने सारे पैसा देखकर बहुत ही खुस हो जाती है क्योंकि ऐसा चमतकार सुनीता और उसकी बेटी ने कभी नहीं देखा था उसके बाद भी सारी वापस से उसी कुए के अंदर चला जाता है तबी महिमा अपनी मा से बोलती है एडे वा मा अब तो हमारे पास धेर सारी पैसे आ गए अब तो हम इन पैसों से अपने लिए एक सुन्दर सा घर खरी दी सकते है हाँ महिमा बेटी तुम बिल्कुल सही कह रही हो अब हमें रहने के लिए एक घर खरीद लेना चाहिए उसके बाद सुनीता उन पैसों से अपने लिए एक सुन्दर सा घर खरीद लेती है घर खरीदने की बात सुनीता की बेहन मालती को जब पता चलता है तो वो यह सब सुनकर बहुत ही ज़्यादा है और वो सोचती है अरे कल तक तो इसके पस खाने के लिए कुछ भी नहीं था और आज इन्होंने रहने के लिए इतना बड़ा घर खरीद लिया मुझे तो इस बात का पता लगाना ही होगा कि आखिर कार मेरी बेहन सुनीता रातो रात इतनी अमीर कैसे हो गई कल तक तो वो टूटी फूटी जोपरी में अपना दिन गुजारा करती थी और खाने के लिए भी तरस्ती थी और आज यह अचानक से इतनी अमीर कैसे हो गई जो तो यह सब अब गरीब लोगों में पैसे और सोना चांदी बांट रहे हैं मुझे तो पता लगाना ही होगा कि आखिर माजरा क्या है और उस दिन के बास से सुनीता के बैन सुनीता के उपर नजर रखने लगती है सुनीता जहां भी जाती उसकी बैन चुपके से उसके पीछे जाती है एक दिन सुनीता उसी कुएं के पास जाती है और कुएं से कहती है यह जादुई कुआं मैं गरीब और और सहाय लोगों की मदद करना चाहती हूं जिस तरह आपने मेरी मदद की है मैं चाहती हूं कि मैं अपनी तरह बांकी की और भी गरीब और और सहाय लोगों की मद पैसों का बहुत-बहुत धन्यवाद, अब मैं इन पैसों और सोने चांदी की मदद से और भी गरीब और जरुतमंद लोगों की मदद करूंगी इसके बाद सारी सारियां वापस से उसी कुएं के अंदर चले जाती है दूर खरी सुनीता की बेहन यह सब देख रही होती है तब उसके बेहन बोलती है अच्छा तो यह बात है सुनीता इन सारियों की वज़ा से रातोरा माल अमाल हो गई है इस कुए की सारियां सुनीता को पैसे और सुने चांदी देती है मुझे किसी भी तरह इस कुए से सारी सारियां निकालनी होगी उसके बाद मैं इस गाउं की सबसे ज़्यादा अमीर औरत बन जाओंगी उसके बाद सुनीता की बहन रात होने का इंतजार कर करने लगती है रात होते ही वह सुनीता के घर के पास पहुंच जाती है और सीडियों की सायता से कुएं के अंदर पहुंच जाती है तब जादूई सारियां बोलती है यह लालची अरत हमें यहां से लेने आई है हमें इसे सबक सिखाना ही चाहिए इसके बाद वह सारी जादू उस लालची औरत के ऊपर छोड़ देती है हाई हाई मैं मर गई कोई बचाओ मुझे कोई तो बचाओ कोई तो मेरी मदद करो मेरे सी गलती तुमारा कभी नहीं करूंगी हाई छोड़ तो मुझे मुझे गलती हो गई काफी देर बिजली के जटके खाने के बाद सुनीता की बहन कोई से बाहर निकलती है और अपना मुझ चुपा कर वहाँ से भाग जाती है उसके बाद सुनीता की बहन उस जादूई सारियों को चुराने के बारे में कभी सोचती तक नहीं है और सुनीता कुएं की जादूई साथ सारियों की मदद से अपनी बेटी महिमा की शादी बहुत ही धुमधाम से करती है जादूई साथ सारियों की वज़ा से महिमा अपने मा और पती के साथ हासी खुशी जीवन बैतित करने लगती है गरीब बेटी की शादी सोनपूर गाओं के एक बहुत ही गरीब परिवार में गोमती ने पांच बेटियों के बाद फिर से एक बेटी को जन्म दिया पांच बेटियों के बोज के बाद फिर एक बेटी का जन्म यह उस परिवार के लिए खुसी नहीं बलकि एक नई मुसीबत थी अरे करम जली छेचे बेटियों को जन के हम सब की चाती पर मौंग क्यों दलवाना चाती है ये भगवान पहले ही हमारे उपर पाच पाच लड़कियों का बोज है घर में एक ही मजदूरी करने बाला है उसमें भी जिस दिन उसे काम नहीं मिलता हमें भूका ही सोना पड़ता है उपर से एक और बेटी का पेट हम कैसी भर पाएंगे सास की इस जली कटी का गोमती के पास कोई जवाब नहीं था क्योंकि गरीबी और भूक इंसान को वो सब करने पर मजबूर कर देती है जो कोई आम इंसान सपने में भी नहीं सोच सकता यह कहानी उसी गरीबी में जन्मी राधा की है राधा के पैदा होने से सब दुखी थे तभी एक सेठानी उनके घर आकर उनका दर्वाजा खटखटाई गोमती की सास फुलमतिया ने जैसे ही दर्वाजा खोला सहर की एक बहुत ही धनमान महिला प्रेम लता खड़ी थी क्या आपके घर किसी कन्या का जन्म हुआ कन्या हां कल रात को ही मेरी अभागन बहु ने एक कन्या को जन्म दिया है लेकिन यह सब आपको कैसे पता देखे हमारे पास भगवान का दिया सब कुछ है बस कमी है तो एक आउलाद की क्या आप मुझे वह कन्या दे सकती है मैं आपकी पोती को गोद लेना चाहती हूं यह स मालकिन हम सब बहुत ही गरीब लोग हैं बहुत मुश्किल से दो वक्त की रोटी चुटा पाते हैं जब से यह लड़की हुई है तब से हम सब को उसी की फिकर लगी हुई है आप हमारे घर देवी की तरह आई हैं आपके घर जाकर इस अभागन का भागी खुल जाएगा मुझ गरीब के पास इस बच्ची को देने के लिए भूक और बिबारी के सिबा कुछ नहीं है और आपके पस दुनिया की तमाम खुसियां है फुल मतिया ने प्रेमलता को अपनी पोती दे दी प्रेमलता उस बच्ची को लेकर वहां से निकल परी रास्ते में एक नदी परत प्रेमलता ने अपनी कारूस नदी के पास रोकी और बच्ची को लेकर पूल पर खरी हो गई आज मैं अपने बेटे के भागे का लिखा मिटाने जा रही हूं मिटाने जा रही हूं मैं राजगुरू की उस भविस्वानी को जिसे मैं अपने जीते जीतो कभी पुरा नहीं ह एक जाने माने जोतिस ने उन्हें बताया था कि उनके इकलोते बेटे की साधी गाउं के सबसे गरीब घर की बेटी से होगी। उस पंडित ने उसे यह भी बताया कि यह बच्ची और कोई नहीं बलकि पुर्ण मासी को जन्मी गोमती की बेटी ही है। मैं इस भविस्वानी को मिटा कर रहूंगी। मैं खुद से अपने बेटी की तकदीर लिखूंगी। मैं मार डालूंगी उस लड़की को नहीं छोरूंगी। वही दूसरी और वो छोटी बच्ची पानी में बहे जा रही थी। वही नदी किनारे बसे गाउं के मच्छुारन कमला मच्छी मारने के लिए नदी में जाल डाली थी। कितनी देड हो गई। आद तो एक भी मच्छी जाल में नहीं आई। तबी उसकी नजर पानी में बह रही उस बच्ची पर पड़ती है, जो जोर जोर से रोए जा रही थी। अरे, ये किसकी बच्ची है? किस सेतान ने इस फूल सी बच्ची को पानी में फैक दिया? अरे, जब पाला नहीं जाता, तो लोग बच्चे पैदा ही क्यों करते हैं? क चुप हो जाओ, कमला एक बिद्वा औरत थी, उसका इस दुनिया में कोई भी नहीं था, उसने उस बच्ची को गोद ले लिया, कमला ने उसका नाम राधा रखा, धीरे धीरे समय का पहिया घूमता गया, राधा बठारा बर्श की हो गई थी, और इसी बीच कमला की भी मिर्त था, तबी मौसम बहुत ही खराब हो जाता है, तेज आधी और बारी से राजीर की नाव डूबने लगी, राजीर पानी में गिर गया, कुछ देर तो वो पानी में अपना हाथ पैर मारता रहा, लेकिन तैरना नहीं आने की वज़े से, वो पानी में बेहोस हो गया, और पान तरी तरफ राधा उस समय नदी में मचलियां पकड़ने के लिए आई थी, लेकिन तुफान के कारण वो वापस घर जा रही थी, तबी उसकी नजर पानी में बह रहे राजीर पर जाती है, अरे ये कौन है, कौन इस तरफ पानी में बहता आ रहा है, मुझे जल्दी ही इसकी जान बचानी होगी, नहीं तो ये मर जाएगा, राधा तुरंत पानी में कूट कर उसकी जान बचा लेती है, राजीर को जब होस आता है, तो वो खुद को राधा के घर में पाता है, ये मैं कहा हूँ, और आप कौन है, तब राधा ने राजीर को सारी बाते बताई, जिसे स उनका राजीर का दिल राधा के रिए प्यार से भर गया, इसने मेरी जान बचाई, अगर ये वक्त पर नहीं आती, तो सायद में इस दुनिया में नहीं होता, मुझे इस से अच्छे जीवन साथी कहीं नहीं मिल सकती, और फिर उसने राधा से अपने प्यार का इजहार किया राधा को भी राजीव बहुत पसंद आया था, इसलिए उसने भी हाँ कर दिया, और कुछ ही दिनों में दोनों ने साधी कर ली, साधी के बाद राधा को लेकर अपने घर पहुचा, और अपनी मा को सारी बाते बताई, बेटे, तुमने ऐसे कैसे साधी कर ली, अरे, कौन है ये लड़की, इसका खांदान क्या है, कहां रहती है, तब राधा ने उसे अपने बारे में सारी बाते बताई, जिसे सुनकर प्रेम लता ने अपना सिर पीट लिया, और मनी मन सोचने लगी, ए भगवान, 18 साल पहले, मैंने जिस लड़की को अपने बेटे की जीवन से निक कर नहीं करूंगी, कुछ दिनों के बाद राजीब कुछ काम से सहर से बाहर चला गया, तब प्रेम लता ने राधा को अपने पास बुला कर कहा, बेटी, मैं तुमसे कुछ मांगना चाहती हूँ, अपने लिए नहीं, बलकि अपने इकलौते बेटे के लिए, उसके जीवन क के लिए ये कर पाओगी, बोलो बेटी, या फिर मना करके मेरे बेटे के जीवन को हमेशा के लिए मिटा दोगी, बोलो बेटी, जब आप दो, ये सब आप क्या बोल रही है माजी, मेरे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है, देखो, मुझे तुमसे यक हैना तो नहीं चाहिए लेकिन क्या करूँ, मैं भी तो आखिर मा हूँ, अपने बेटे को खुछ से अलग होते नहीं देख सकती, तुम्हें तो पता ही है, हमारे पुरोहित राजगुरु कितने ग्यानी है, उनकी कही हुई बात आज तक गलत नहीं हुई है, मैंने उनसे तुम्हारी और राजीब दोनों की कुणली दिखाई थी, उसमें साफ साफ लिखा है कि तुम दोनों के साथ रहने से मेरे, मेरे बेटी की मिर्त्यों हो जाएगी, यह आप क्या कह रही है माजी, मैं सच कह रही हूँ बेटी, मेरे बेटी की जिद्गी तुम्हारे हाथ में है बेटी, अगर तुम उस सहर को छोड़कर एक जंगल में चली गई कई दिनों तक भूगे प्यासे भटकने के बाद वो बेहोस होकर जंगल में गिर गई जब उसे होस आया तब उसके सामने भैरव नाम का एक बूढ़ा सपेरा बैठा था तुम कौन हो बैटी और तुम अकेले इस जंगल में क्या कर र कोई नहीं बदल सकता सायत तुम्हारी किस्मत में यही लिखा था और वैसे भी तुम्हारा ये फैसला तुम्हारे पत्ति के जीवन के लिए है इसलिए इसे सुविकार करके नई जिंदिगी की सुरुआत करो बैटी उस दिन से रादा उस बूड़े सपेरे के साथ रहने ल बलकि उनके जहर को काटने का मंत्र और जरी बुटी के बारे में भी जाना बैटी तुम बहुत ही पट्ति भावान हो जिस कला को सीखने में मैंने अपना पूरा जीवन लगा दिया उसे तुमने इतने कम समय में इतने अच्छे से सीख लिया समय का पहिया फिर घूमने लगा फिर एक दिन प्रेम लता और राजीव उसी गवं में अपने किसी रिष्टेदार की साधी में आई साधी के बाद राजीब अपने कमरे में सो रहा था तभी पता नहीं कहीं से एक जहरिला साप आकर राजीब को काट लिया राजीब दर्द से चीख उठा मा, मा, मुझे सापने काट लिया मा राजीब का पूरा सरीर नीला पढ़ने लगा और उसके मुझे जहाग निकलने लगा और वो बेहोस हो गया प्रेम लगता के तो पैरों के तरे जमीन ही खिसक गई वो जोर जोर से रोने लगी और लोगों से मदद मागने लगी तभी किसी ने उसे भैरम सपेरे के बारे में बताया बेहन यहां से कुछी दूर सपेरों की बस्ती है जहां भैरम नाम का सपेरा रहता है कहते हैं उसके पास दुनिया के सारे सापों के जहर का काट है हमें जल्दी ही इसे उसके पास ले जाना होगा और फिर सभी राजीब को भैरम सपेरे के घर ले आते हैं और भेरब सपेरों को सारी बाते बताते हैं यह सब सुनकर सपेरा कहता है देखिए अब मैं बूड़ा हो गया हूँ मुझे तो ठीक से दिखाई तक नहीं देता मैं अब तुम्हारे बेटे का इलाज करने में आसमर्थ हूँ लेकिन हाँ मेरी बेटी तुम्हारी मदद कर सकती है उसके बाद उसने राधा को आवाज दी राधा को देखते ही प्रेम लता की आँखे फटी की फटी रह गई उसने सरमिंद्गी से अपना सर जुकाते हुए राधा को देखा राधा अपनी सास को देखते ही उसे पहचान गई वो तुरंथी जंगल से जरी पूटी लाकर राजीब को लगा दी और जल्दी ही राजीब के सरीर से जहर उतर गया और वो ठीक हो गया उसने जैसे ही अपने सामने राधा को देखा खुसी से चोकता हुआ बोला राधा तुम जिन्दा हो पर मा ने तो कहा था जब मैं काम से बाहर गया था तब तुम्हारी मिर्टू हो गई थी ये सुनका राधा ने अपनी सास प्रेमलता की तरफ आस्चारे से देखा प्रेमलता राधा के सामने दोनों हाथ जोर कर रोते हुए बोली तुम दोनों मुझे माफ कर दो मैं तुम दोनों का गुनेगार हूँ खास कर राधा बेटी तुम्हारा मैं भागी के लिखे को बदलना चाहती थी लेकिन मैं हार गई बेटी मुझे माफ कर दो राधा बेटी मुझे माफ कर दो उसके बाद प्रेम लता ने राजीब को सब कुछ सच सच बता दिया यह सब सुनका राजीब को अपनी मां से घिरना होने लगी लेकिन राधा के कहने पर उसने अपनी मां को माफ कर दिया और फिर सबी खुसी खुसी एक साथ रहने लगे तो मेरे प्यारे दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी ये कहानी मुझे कमेंट करके जरूर बताए कहानी अच्छी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी सेर करे और हाँ दोस्तो अगर आपने अब तक मेरे चैनल जादूई टीबी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से नीचे लाल बटन दबा कर अभी सब्सक्राइब कर ले तो मिलती हो ऐसे ही फिर किसी नई मज़ेदार जादूई कहाने के साथ तब तक अपना ध्यान रखे बाई बे दोस्तो